हेलो दोस्तों, मैं विनीता और मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं हरी मूंग से पकौड़े। बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में और बहुत जल्दी बन के भी तैयार हो जाते हैं। एकदम क्रिस्पी करारे, एकदम मज़ेदार बनते हैं ये। देखिए कितनी सुंदर लग रही है इसकी प्लेट और इसे हमने सर्व किया है हरे धनिया की चटनी, इमली की चटनी और दही के साथ। लग रही है ना एकदम मज़ेदार प्लेट, देख के ज़रूर आपके मुँह में भी पानी आ रहा होगा। तो फटाफट से आप इस वीडियो को देखिए और इसको बनाइए। जब भी कोई छोटी मोटी भूख लगी हो, कुछ स्पेशल बनाने, बना के खाने का मन कर रहा हो, कुछ चटपटा सा खाने का मन करे तो झटपट इसको बना लीजिए। तो दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। पकौड़े बनाने के लिए मैंने ये दो कटोरी हरी मूंग की जो दाल होती है उसको तीन चार घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। और ये देखिए बहुत अच्छे से अब इस टाइम पे सेट हो गई है, भीग चुकी है, अच्छे से फूल चुकी है। अब इसका सारा पानी हम निकाल देंगे छलनी में और इसको पीसेंगे। तो पीसते वक्त हम इसमें डालेंगे लहसुन और हरी मिर्च। आप इसमें एक छोटा टुकड़ा अदरक का भी डाल सकते हैं। और इन सभी चीज़ों को दरदरा सा पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक इसका हम पाउडर नहीं करेंगे, मतलब बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसेंगे। ये जो इसमें हल्के हल्के दाल के चंक्स दिखाई दे रहे हैं ना, यही हमारे जो पकौड़े हैं इनको क्रिस्पी बनाने में मदद करेंगे। और इस तरह से सारी दाल को हम पीस के एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो सारी दाल मैंने इसी तरह से तीन चार बार में पीस ली है। और यहाँ पे आप सबके लिए एक ज़रूरी किचन टिप्स, देखिए जब भी हम कोई भी दाल पीसते हैं तो क्या होता है, हमारा जो मिक्सी का जार है वो इस तरह से पूरा गंदा हो जाता है, मतलब इसके ऊपर पूरे पे दाल चिपक जाती है और फिर बिल्कुल वो छुटती नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, उसी टाइम पे आप इसमें आधा गिलास पानी डालिए और एक बार दोबारा से इसको मिक्सी को ऑन करके घुमा दीजिए। और आप देखेंगे कि जितना भी इस पे दाल चिपकी हुई थी ना जग पे, बिना मेहनत के कुछ सेकंड में ही, दो तीन सेकंड में ही देखिए हमारी जो मिक्सी का जार है बिल्कुल क्लीन हो गया है। ना मेहनत करनी पड़ी ना कोई टेंशन, फटाफट से आपका जार इस तरह से क्लीन हो जाएगा। ये देखिए, उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये टिप्स अच्छी लगी होगी। तो देखिए हमने जार को भी साथ के साथ क्लीन कर लिया और ये काम आपको साथ के साथ करना है, पेंडिंग नहीं रखना, नहीं तो क्या होगा कई बार सूख जाते हैं, फिर ये दाल बहुत जल्दी सूख भी जाती है। कोई भी दाल पीसें आप इस टिप्स को ज़रूर फॉलो करें। अब हम इसमें थोड़े से और चीज़ें मिक्स करेंगे। तो मैंने एक चम्मच सूजी ली है हरी मूंग क्या होती है, थोड़ा सा कड़वापन देती है, तो उसको बैलेंस करने के लिए हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सूजी, दो चम्मच बेसन और एक से डेढ़ चम्मच चावल का आटा। आप इसमें सिर्फ सूजी डाल सकते हैं या फिर सिर्फ बेसन और चावल का आटा भी डाला जा सकता है। मैंने तीनों चीज़ें डाल दी है, एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो चम्मच करके। ये थोड़े कम ज़्यादा भी हो जाएंगे तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे। आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। दो हरी मिर्च हमने दाल को पीसते वक्त ही डाल ली थी, तो मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़े से कम ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे जो पकोड़े वगैरह होते हैं वो थोड़े चटपटे ही अच्छे लगते हैं। आधी चम्मच मैंने अजवाइन भी डाली है। अजवाइन से फ्लेवर भी अच्छा आता है, साथ के साथ डाइजेशन में हेल्प करती है। अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा हमने डाल दिया है एक चम्मच के जितना सूखा धनिया पाउडर, आधी चम्मच आमचूर पाउडर। इसकी जगह आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। तो मसाले इसमें थोड़े कम ज़्यादा करे जा सकते हैं। अगर आप हल्के मसाले पसंद करते हैं तो आप उसके हिसाब से अपना देख के डाल लें। एक चुटकी डालेंगे हल्दी, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे हल्दी हम, एक चुटकी बस। और अब इसमें बिल्कुल पानी ऐड नहीं करना है, इसी पेस्ट के साथ हम इन सभी चीज़ों को अभी मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हमें पकोड़े बनाने हैं। और अगर हमारा बैटर पतला हो गया, ढीला हो गया तो क्या होगा, पकोड़े सेप नहीं ले पाएंगे, फिर वो चीले या फिर डोसे का बैटर बन जाएगा। तो ना तो मैंने पीसते वक्त दाल में एक चम्मच भी पानी ऐड किया था, ना अभी पानी डाला है। बस इसी तरह का आपको बैटर रखना है। ये देखिए, चम्मच से आप इस तरह से उठा के जब डालेंगे ना नीचे, तो ये एक जगह गिरेगा, बिल्कुल फैलेगा नहीं। पकोड़े को थोड़ा सा फुलाने के लिए अब इसमें डालेंगे हम आधी चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर की जगह आप बेकिंग सोडा भी ले सकते हैं, लेकिन उसको आपको आधी क्वांटिटी में करना है, आधी से आधी चम्मच, मतलब आधी चम्मच जैसे हमने बेकिंग पाउडर लिया है तो आधी से आधी चम्मच आप बेकिंग सोडा डालें और इस पर थोड़े से पानी के छींटे लगा दिए ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए पूरे बैटर के साथ। तो इसी तरह का आपको पकौड़े के लिए बैटर बना के तैयार करना है। इधर हमने कढ़ाई में रख दिया है तेल गर्म होने के लिए। तेल जब आपका अच्छा गर्म हो जाए तभी आपको पकौड़े को फ्राई करना है, नहीं तो क्या होगा, पकौड़े हमारे तेल से भर जाएंगे। एक बार तेल को अच्छे से गर्म करके आप गैस की फ्लेम को मीडियम पे करके पकौड़े फ्राई कर सकते हैं। और इसी तरह से हाथ की सहायता से ही हम जितने तेल में एक बार में आ जाएंगे इतने पकौड़े एक साथ फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा मैं बड़े नहीं बना रही, थोड़े छोटे ही रखे हैं मैंने।
हाथ से बहुत आसानी से देखिए, पकौड़े एकदम गोल गोल बन रहे हैं। अभी थोड़ी देर में जब ये ऊपर आ जाएँगे ना पूरे तैर के, तब आप देखना। जब ये झाग थोड़े से सेटल हो जाएँगे, तब हम इनको चम्मच की सहायता से हिला लेंगे। पकौड़े तेल में डालने के बाद एक दो मिनट के बाद ही आप उनको हिलाइए ताकि वो बढ़िया से अपनी सेप ले लें और फिर बिखरे ना बैटर। और अच्छा सा सुनहरा सा कलर आने तक हमें पकौड़े को फ्राई करना है। और दोस्तों ये इतने मज़ेदार लगते हैं खाने में। गर्मियों में आप इनको दही में डाल के रख दें, थोड़ी देर में ये सॉफ्ट हो जाएँगे, उसके बाद आप इसको खाइए। चाहे तो आप इसे सब्ज़ी बना सकते हैं या ऐसे ही जैसे मैंने आपको शुरू में दिखाया था, किसी भी चटनी वगैरह के साथ इसे सर्व किया जा सकता है। तो हम पकौड़े को डबल फ्राई करेंगे, इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा इसका कलर डार्क नहीं किया है। और बिल्कुल इसी तरह से हमें अपने बचे हुए पकौड़े भी फ्राई कर लेने हैं, दो या तीन बैच में। और बहुत मज़ा आता है मुझे तो इस तरह से पकौड़े वगैरह फ्राई करने में, बनाने में। अगर आपका बैटर परफेक्ट बना है तो आपके जो पकौड़े हैं वो भी एकदम ही अच्छे बनेंगे। बस ध्यान रखना है, तेल आपका अच्छा गर्म होना चाहिए। और एक बार में तेल में जितने पकौड़े इजीली आ जाएँ, उतने डाल के आप फ्राई कर लें। शुरू में एक से दो मिनट के बाद ही आप पकौड़े को हिलाइए, ताकि बढ़िया सी अपनी सेप ले लें और सेटल हो जाएँ। बाद में घुमा घुमा के इस तरफ़ से, चारों तरफ़ से अच्छा कलर आने तक पकौड़े को हमें तल लेना है। आप इनको हाफ़ फ्राई करके फ्रीजर में या फ्रिज में स्टोर भी करके रख सकते हैं दो चार दिन के लिए। बाद में जब आपको खाने हो तो आप तेल को अच्छा गर्म करके इसको दोबारा से फ्राई कर सकते हैं। इस तरह से जैसे हाफ़ फ्राई करके आप किसी एयर टाइट डब्बे में भर के रख सकते हैं। तो अब मैंने दोबारा से पकौड़े गरम गरम तेल में डाल दिए हैं। दोबारा भी जब आप फ्राई करें ना तो तेल का टेम्परेचर अच्छा गर्म होना चाहिए और अब अच्छा सा क्रिस्पी होने तक और बिल्कुल गोल्डन कलर आने तक हमें दोबारा में पकौड़े को फ्राई कर लेना है। और इस तरह से डबल फ्राई करके तो ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। जैसे मार्केट में राम लड्डू नहीं मिलते हैं, बिल्कुल उसी तरह से। अंदर से ये बिल्कुल सॉफ्ट रहेंगे और बाहर से बहुत अच्छा क्रिस्पीनेस इसके अंदर रहेगा।
बचे हुए भी हमें इसी तरह से तेल में डाल के अच्छे से फ्राई कर लेने हैं। तो सारे पकौड़े फ्रेंड्स मैंने डबल फ्राई भी कर लिए हैं। बहुत अच्छे पकौड़े बने हैं, ये देखिए एकदम ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं, अंदर से बिल्कुल भी टाइट नहीं है। ये बनाइए हरे धनिया की चटनी। इसके लिए सिंपल आप धनिया ले लीजिए, लहसुन, हरी मिर्च, अदरक, नमक और इसको चर्न कर लीजिए मिक्सी में। चाहे तो इस टाइम पे कच्ची कैरी डाल सकते हैं, कच्चा आम बहुत अच्छा इस टाइम पे गर्मी में मिल जाता है। और ये हमारी प्लेट रेडी हो गई। मैंने दही फेंट के डाला है, आप सिर्फ चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला लगा के इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं दोस्तों ये। तो उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय।